खबर पिपरिया से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के 21 दिन के लॉकडाउन के आदेश के साथ ही पुलिस ने सक्रियता दिखाते हुए बजार और शहर खाली क्रदिये थे लेकिन सरकार के नए आदेश के बाद जन्हा मार्केट फिर से भरे हो गए है वनही संक्रमन का खत्रा भी बढ़ गया है पिपरिया वब अखेडी में सुबह से आम दिनों की तरह ही माहौल था लोग घरों से निकले और मार्केट पुरा भीर से भर गया लेकिन क्या इन सबसे कोरोना पर जीत हासिल की जा सकती है कोरोना के प्रती जन्ता की हलकी नजर को देखते हुए कल से 24 गंटे के लॉक डाउन के आडेश SDM मदन सिंग रगुवन्शी ने ददिये है ऐसी स्थिती में जरूरत की वस्तुयों की होगी होम डिलिवरी अनुविभागिया अधिकारी मदन रगुवन्शी से सचिन शर्मा की सीधी बाद बजार में आ रहा है पहां से लेकर तक की भीडो जाती है और जो जो है कम्प्रील लागडाउन का जो उद्देश है पूरा नहीं हो रहा है तो प्रसरा ने यह निनने लिया है कि एक तो कोई भी गाडी नहीं चले देंगे कि अधिने नहीं चलेगी कोई भी कार नहीं चलेगी कोई मोटसाइकल नहीं चलेगी सारे बंद रहेंगी दूसरा जो आपको अगर सब्सक्राइब नहीं जाएगा वह जए तो फॉन कर दीजिए कि आपको उसे अपिल की है वह सामान के पेक्ट बना कर राके छोटे-छोटे ए जिसने मागा उतना अपने एसाब से महले में जहां वहाँ सप्लाई कर दीजिए दूद वाला दे लेगा महाँ जाके पिपर वाला देता है यह घर कर जाकर बस खतम और कुजरत नहीं है हमारा जो कोरोना वारस चलने से ऐसे ही रोका जा सकता है उन्लों कल से हम पिपरिया बंखेड़ी पचमणी को टोटल लागडाउं समझे जी जी बहुत खबर भारतवर्श के लिए पिपरिया से सचिन शर्मा की रिपोर्ट अपने शहर अपने प्रदेश की ताजा खबरों के लिए लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और हाँ पैल आइकन दबाना न भूल क्योंकि खबर हमारी पैसला जनतंत्र का